एक राष्ट के तौर पर एक परिवार के तौर पर आपने हमने पूरे देश ने एक अईतियासिक फैसला लिया है एक ऐसी व्यवस्ता जिसकी वज़े से जम्मु कश्मीर और लद्दाक के हमारे भाई बहन अनेक अधिकारों से वन्चित थे जो उनके विकास में बड़ी बादा थी वो हम सब के प्रयासों से अब दूर हो गई है जो सपना सरदार वल्लभाई पटेल का था बाबा साब आमबेड कर का था डॉक्टर शामा प्रसाद मुखर जी का था अटल जी और करोडो देश भक्तों का था वो सपना अब पूरा हुआ है जम्मु कश्मीर और लदाख में एक नए युक की शुरुवात हुई है अब देश के सभी नागरिकों के हग भी समान है और दाइत्व भी समान है मैं जम्मु कश्मीर के लोगों को लदाख के लोगों को और प्रतेख देश वासी को रदय पूरवक बहुत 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 बधाई देता हूं कि साथ्यों कि समाज जीवन में कुछ बातें कि समय के साथ इतनी गुल मिल जाती है कि कई बार कि उन चीजों का कि एक प्रकार्चे मन में स्थाही भाव बन जाता है स्थाही मान दिया जाता है यह भाव आ जाता है कि कुछ बढ़लेगा ही नहीं बस ऐसे ही चलेगा आर्टिकल 370 अनुच्छे 370 के साथ भी ऐसा ही हुआ उसमें जंबू कश्मीर और रदा के हमारे भाइबेनों की हमारे बच्चों की जो हानी हो रही थी उसकी चर्चा ही नहीं होती थी है है कि आप किसी से भी बात करें तो कोई ये भी नहीं बता पाता था कि अनुच्छे 370 से जंबू कश्मीर के लोगों के जीवन में क्या लाब हुआ भाई और बहनों आर्टिकल 370 और 35 ए ने जंबू किश्मीर को अलगाववात आतंकवात परिवारवात और व्यवस्थाओं में बड़े पैमाने पर फैले ब्रस्टाचार के अलावा कुछ नहीं दिया इन दोनों अनुच्छेद का देश के खिलाप कुछ लोगों की भावनाए भड़काने के लिए पाकिस्तान द्वारा एक सस्त्र के तौर पर इस्तमाल किया जा रहा था इसकी वजह से पिछले तीन दसक में लगभग 42,000 निर्दोष लोग 42,000 यांकडा किसी की भी आंख में चांसू ला देता है 42,000 निर्दोष लोगों को अपनी जान गवानी पड़ी जम्मु कश्मीर और लदाक का विकास उस गती से नहीं हो पाया जिसका वो हकदार था अब व्यवस्था की एक कमी दूर होने से जम्मु कश्मीर और लदाक के लोगों का वर्तमान तो सुद्रेगा ही उनका भविश भी सुरक्षित होगा साथियों हमारे देश में कोई भी सरकार हो वो संसद में कानून बना कर देश की भलाई के लिए काम करती है किसी भी दल की सरकार हो किसी भी गठबंदन की सरकार हो यह कार्य निरंतर चलता रहता है कानून बनाते समय संसद में काफी भैस होती है संसद के भार भी भूछ चर्चा होती है चिंतन मनन होता है उसकी आवश्रक्ता उसके प्रभाव को लेकर गंबीर पक्ष रखे जाते हैं इस प्रक्रिया से गुजर कर जो कानून बनता है वो पूरे देश के लोगों का बढ़ा करता है लेकिन कोई कलपना नहीं कर सकता कि संसद इतनी बड़ी संख्या में कानून बनाएं और वो कानून देश के एक हिस्से में लागू ही नहीं हो यहां तक कि पहले की जो सरकारें एक कानून बनाकर वहवाई लूटती थी वो भी यह दावा नहीं कर पाती थी कि उनका बनाया कानून जम्मू कश्वीर में भी लागू होगा जो कानून देश की पूरी आबादी के लिए बनता था उसके लाप से जम्मू कश्वीर के डेड करोड से जादा लोग बन्चित रह जाते थे सोचिए देश के अन्य राज्यों में बच्चों को सिच्छा का अधिकार है लेकिन जम्मू कश्वीर के बच्चे इससे बन्चित थे क्या गुना है उन बच्चों का देश के अन्य राज्यों में बेटियों को जो सारे हक मिलते हैं वो सारे हक जम्मू कश्वीर की बेटियों को नहीं मिलते थे देश के अन्य राज्यों में सफाई कर्मचारियों के लिए सफाई कर्मचारी एक्ट लागू है लेकिन जम्मू कश्मीर के सफाई कर्मचारी इससे बंचित थे उनको ये हक नहीं दिया गया था देश के अन्य राज्यों में दलीतों पर अत्याचार रोकने के लिए सक्त कानून लागू है लेकिन जम्मू कश्मीर में ऐसा नहीं था देश के अन्य राज्यों में अल्प संख्यकों के हितों की रख्षन के लिए माइनोरिटी अक लागू है लेकिन जम्मू कश्मीर में ऐसा नहीं था देश के अन्य राज्यों में मद्दूरों के लिए स्रमूकों के हितों की रख्षा के लिए मिनिमम्म बेज़ेज एक लागू है लेकिन जम्मू कश्मीर में काम करने वाले स्रमूकों को यह सिर्फ और सिर्फ कागजों पर ही लटका हुआ मिलता था कि देश के अन्य राज्यों में कि चुनाव लड़ते समाएं कि एससी एस्टी कि अनुसुति जन्जाती के भायों बहनों को कि आरक्षन का लाब मिलता था कि लेकिन कि जम्मू कश्मीर में ऐसा नहीं था कि साथियों कि अब आर्टिकल 370 कि और थर्टिफाइव ए बीते हुए इतिहास की बात हो जाने के बात उसके नकारात्मक प्रभावों से भी जम्मू कश्मीर जल्द बहार निकलेगा इसका मुझे पुरा विस्वास है भाई और वहनों नई व्यवस्था में केंद्र सरकार की ये प्रात्मिता रहेगी कि राज के कर्मचारियों को जिसमें जम्मू कश्मीर की पुलीस मी सामीर है उन सब को दूसरे केंद्र सासरीत प्रदेश के कर्मचारियों और वहां की पुलीस के बराबर की सुविधाएं मिलें अभी केंद्र सासरीत प्रदेशों में अनेक ऐसी वित्तिय सुविधाएं जैसे LTC, House Rent Allowance, बच्चों की शिक्षा के लिए Education Allowance, Health Scheme जैसी अनेक सुविधाएं दी जाती हैं जीन में से अधिकाउस जम्मू कश्मीर के कर्मचारियों को पुलीस परिवारों को नहीं मिलती हैं ऐसी सुविधाओं का तत्काल रिवियू कराकर जल्द ही जम्मू कश्मीर के कर्मचारियों को, पुलीसों को, उनके परिवार जनों को ये सुविधाएं महया कराई जाएगी साथियों बहुत जल्द ही जम्मू कश्मीर और लदाख में सभी केंद्रिये और राज्य के रिक्त पदों को भरने की प्रक्रिया शुरू की जाएगी इससे स्थानिय नवजवानों को रोजगार के परियाप्त आवसर उपलब्द होंगे, साथ ही केंद्र सरकार की पब्लिक सेक्टर युनिट्स और प्रावेट सेक्टर की बड़ी कम्पनियों को भी रोजगार के नए अवसर उपलब्द कराने के लिए प्रोजसाहित किया जाएगा इसके अलावा सेना और अर्दस सैनिक बलों द्वारा स्थानिय युवाओं की भरती के लिए रेलियों का आयोजन किया जाएगा सरकार द्वारा प्रदान मंत्री स्कॉलर्सिप युजना का भी विस्तार किया जाएगा ताकि जादा से जादा विद्यार्थियों को इसका लाब मिल सके जम्मु कश्मीर में राजस्व घाटा भी बहुत जादा है एक प्रकार से राजस्व घाटा बड़ी चिंता का विश्य होता है केंद्र सरकार ये भी सुनिश्चित करेगी कि इसके प्रभाव को कम किया जाए बाई और बहनों केंद्र सरकार ने अनुच्छे तिन सो हटाने के साथ ही अभी कुछ कालखन के लिए और मैं बताता हूं कुछ कालखन के लिए जम्मु कश्मीर को सीधे केंद्र सरकार के शासन में रखने का फैसला बहुत सोच समझ कर लिया है इसके पीछे की वजह समझना भी आपके लिए महत्वपूर है जबसे वहां गवर्नर रूल लगा है जम्मु कश्मीर का प्रसासन सीधे केंद्र सरकार के संपर्क में है इसकी वजह से बीते कुछ महिनों में वहां गुड गवर्नंस और डेवलप्मेंट का और बहतर प्रभाव जमीन पर दिखाई देने लगा है जो योजनाएं पहले सिर्फ कागजों में रह गई थी उन्हें अब जमीन पे उतारा जा रहा है दसकों से लटके हुए प्रोजेक्ट को नई गती मिल रही है हमने जम्मू कश्मीर प्रसाचन में एक नई कार्य संस्कृति लाने पारदर्सिता लाने का भर्षक प्रयास किया है इसका नतीजा है कि आयायटी आयायम एम्स हो तबाम शाथ-षाथ इरिगेशन प्रोजेक्ट हो पावर प्रोजेक्ट हो या फिर करप्षन ब्यूरो एंटी करप्षन ब्यूरो इन सब के काम में तेजी आई है इसके अलावा वहां कनेक्टिविटी से जूड़े प्रोजेक्ट हो, सडकों और नई रेल लाइनों का काम हो, एरपोर्ड का आधुनी कराण हो, सभी को तेज गती से आगे बढ़ाया जा रहा है साथियों, हमारे देश का लोक तंत्र इतना मजबूत है, लेकिन आप ये जानकर चौक जाएंगे कि जमू कश्मीर में दसकों से हजारों लाखों की संख्या में ऐसे भाइबें रहते हैं, जिने लोग सभा के चुनाओं में, उसमें तो वोट डालने का अधिकार था, लेकिन वो विदान सभा और वहां की पंचायत, या महां की नगरपाली का, या महां की महानगरपाली का, न वो चुनाओं में मद्दान कर सकते थे, न चुनाओं लड़ सकते थे, ये वो लोग हैं, जो 1947 में, बटवारे के बाद, पाकिस्तान से भारत आई थे, हिंदुस्तान के अरण राज्यों में उनको सब अधिकार है, अकेले जम्मु कश्मीर में नहीं है, क्या इन लोगों के साथ, अंधियां ऐसे ही चलता रहता है, साथियों, जम्मु कश्मीर के अपने भाईयों बहनों को, मैं एक महत्वपुन बात, और स्पस्ट करना चाहता आपका जनप्रतिनिधी आपके द्वारा ही चुना जाएगा, आपके बिच से ही आएगा, जैसे पहले मले होते थे, वैसे ही मले आगे भी होंगे जैसे पहले कैबिनेट होती थी, मंत्री परिशद होती थी, वैसे ही मंत्री परिशद आगे भी होगी जैसे पहले आपके CM होते थे वैसे ही आगे भी आपके मुख्यमंत्री होंगे आपके CM होंगे साथियों मुझे पूरा विस्वास है कि इस नई व्यवस्था के तहट हम सब मिलकर आतंगबाद, अलगावबाद से जम्मु कश्वीर को मुक्त कराएंगे जब दर्ती का स्वर्ग हमारा जम्मु कश्मीर फिर एक बार विकास की नई उचाईयों को पार करके पूरे विश्व को आकर्सित करने लगेगा नागरीकों के जीवन में इज अफ लिविंग बढ़ेगी नागरीकों को जो उनके हक का मिलना चाहिए वो बे रोग टोग मिलने लगागा शासन प्रसासन की सारी व्यवस्ता जन हित कारियों को तेजी से आगे बढ़ाएगी तो मैं नहीं मानता कि केंद्र सासीत प्रदेश यूजियन टेरिटरी की व्यवस्ता जम्मु कश्मीर के अंदर चलाए रखने की ज़रुरत पढ़ेगी हाँ लदाख में वो बनी रहेगे भाई और बहनों हम सभी चाहते हैं कि आने वाले समय में जम्मु कश्मीर विदान साबा के चुनाव हो नई सरकार बने नए तेजस्वी उर्जावान नवजबान एमेले बने मंत्री बने मुख्यमंत्री बने मैं जम्मु कश्मीर के लोगों को भरोसा देता हूँ कि आपको बहुत इमानदारी के साथ पूरे पारदर्शी बातावरण में आपके अपने प्रतिनिदी चुनने का अवसर तुनंद मिलेगा जैसे बीते दिनों पंचायत के चुनाव पारदर्शीता के साथ संपन्न कराए गए वैसे ही जम्मु कश्मीर विदान सापा के भी चुनाव होंगे मैं राज के गवनर से भी आगर करूंगा कि ब्लॉग डेवलोप्मेंट काउंसिल का गठान जो पिछले दो तिन दसकों से लंबित है उसे पुरा करने का काम भी जल्द से जल्द किया जाए साथियों ये मेरा खूद का अनुभव है कि चार पाट महेने पहले जम्मु कश्मीर और लदाक के पंचायत चुनावों में जो लोग चुन कर आए वे बहुत बहतरीन काम कर रहे हैं वे अभी नंदन के अधिकारी हैं कुछ महिनों पहले जब मैं स्रीनगर गया था तो वहां मेरी उनसे लंबी मुलाकात भी हुई थी जब वो यहां दिल्ली आये थे मेरे घर पर आये थे मैं उनसे काभी देर तक बात कि थी पंचायत के इन साथ्यों की वज़े से चुने हुए पंचायत के पंच और प्रधान के वज़े से जम्मु कश्मिर में बिते दिनों ग्रामी इन स्तर पर बहुत तेजी से काम हुआ है हर गर बिजली पहुंचाने का काम हो या फिर राज्य को ओपन डेफिकेशन फ्री ओडिये बनाना हो इसमें पंचायत के प्रतिनीद्यों की बहुत बड़ी भूमिका रही है उसमें भी महिला पंच जो चुन करके आई है उन बहनों ने तो कमाल करके दिया है मुझे पुरा विश्वास है कि अब अनुच्छे 370 हटने के बाद जब इन पंचायत सदश्यों को नई विवस्ता में काम करने का मोका मिलेगा तो वो कमाल कर देंगे यह मैंने देखा है हो और मेरा विश्वास है मुझे पुरा विश्वास है कि जम्मू कश्मीर की जनता अलगाव बात को परास करके नई आशाओं के साथ नई उर्जा के साथ नए सपनों के साथ आगे बढ़ेगी मुझे पूरा विश्वास है कि जम्मू कश्मीर की जनता गुड़ गवननस और पार दरसीता के वातावरान में नए उत्सा के साथ अपने लक्षों को प्राप्त करेगी साथियों दसकों के परिवारबाद ने जम्मू कश्मीर के मेरे युवाओं को नेत्रुत्व का अउसर ही नहीं दिया हम मेरे युवा जम्मू कश्मीर के विकास का नेत्रुत्व करेंगे और उसे नई उचाईयों पर ले जाएंगे मैं जम्मु कश्वीर और लदाख के नौजवानों वहां की महन बैटियों से विशेश आगरा करूँगा कि अपने खेत्र के विकास की कमान आगे आएए खुद समालिये साथियों जम्मु कश्वीर और लदाख में दुनिया का सबसे बड़ा टूरिस्ट डेस्नेशन बनने की ख्षमता है इसके लिए जो बातावान चाहिए शांसन प्रसांसन में जो बढ़लाव चाहिए वो किये जा रहे हैं लेकिन मुझे इसमें हर देश्वासी का साथ चाहिए हर हिंदुस्तानी का साथ चाहिए एक जमाना था जब बॉलीवूर की फिल्मों के शुटिंग के लिए कश्मीर पसंदिदा जगाती है उस दौरान शाहिद ही कोई फिल्म बनती हो जिसकी कश्मीर में शुटिंग न होती हो अब जम्मू कश्मीर में स्थित्यां सामान्य होंगी तो देश ही नहीं दुनिया भर के लोग वहां फिल्मों की शुटिंग करने आएंगे हर फिल्म अपने साथ कश्मीर के लोगों के लिए रोजगार के नए अनेक अउसर भी लेकर आएगी मैं हिंदी फिल्म इंड़स्ट्री तेलूगो फिल्म इंड़स्ट्री और तमिल फिल्म इंड़स्ट्री और इससे जुड़े से लोगों से आंगरख करूंगा कि जम्मू किश्मीर और लदाख में निवेस के बारे में फिल्म की सुटीन से लेकर थीटर और अन्य साधनों के स्थापना के बारे में जरूर सोंचे उसको प्रात्विक्ता दे जो टेकनोलोजी की दुनिया से जुड़े लोग हैं चाहे वो प्रशासन में हो और फिर प्रावेट सेक्टर में उनसे भी मेरा आग्रह है कि अपनी नीतियों में अपने फैस्टलों में इस बात को प्रात्विक्ता दे कि जम्मू कश्मीर में कैसे टेकनोलोजी का विस्तार कि जाएं वहां के नवजवान तेजस्वी हैं अंग्रेजी भाषा के साथ जुड़े हुए हैं जब वहां डीजिटल कॉम्मूनिकेशन को ताकत मिलेगी जब वहां बीपियो सेंटर कॉमन सर्विन सर्विस सेंटर बढ़ेंगे जितना ज्यादा टेकनोलोजी का विस्तार होग उतना ही जम्मू कश्मीर के हमारे भाई बहनों का जीवन आसान होगा उनकी आजीविका और रोजी रोटी कमाने के अवसर बढ़ेंगे साथियों सरकार ने जो फैसला लिया है वो जम्मू कश्मीर और लदाक के उन नवजवानों को भी मदद करेगा जो स्पॉर्स की दुनिया में आगे बढ़ना चाहते हैं अगे नए स्पॉर्स एकडेमिश नए स्पॉर्स टेडियम साइन्टिफिक एनवार्मेंट में ट्रेनिंग उन्हें दुनिया में अपना टैलेंट दिखाने में मदद करेगी और कश्मीर का बच्चा खेल के मैधान में दुनिया के अंदर हिंदुस्तान का नाम रोशन यह ताकत महां पड़ी है साथियों कि जम्मू कश्मीर के केसर का रंग हो या कहवा का स्वाद कि सेव का मीठा पन हो या खुबानी का रसिला पन कि कश्मीरी शाल हो या फिर कलाकृतिया लद्दा के और्गनिक प्रोड़क्ट हो या हर्बल मेडिसिन कि इसका प्रसार कि दुनिया भर में किये जाने की जरुरत है कि मैं आपको एक उधान देता हूं कि लदाख में कि सोलो नाम का यह पौधा पाया जाता है कि जानकारों का कहना है कि यह पौधा हाई एल्टिटूड पर रहने वाले लोगों के लिए बर्फिली पाड़ियों पर तैनात सुरक्षा बनों के लिए यह संजिवनी का काम करता है कम अक्सिजन वाली जगह पर कि शरीर के इम्म्यून सिस्टीम को समाले रखने में इसकी बहुत बड़ी भूमिका है कि सोचिए ऐसी अद्भूत चीज दुनिया भर में बिकनी चाहिए कि नहीं बिकनी चाहिए कोन हिंदूस्तानी नहीं चाहेगा और साथियों मैंनों तो सिर्फ एक कई नाम लिया है ऐसे अंगिनत पहुदे हर्बल पोड़क्ट जमू कश्वीर और लदाक में बिखरे पड़े हैं उनकी पहचान होगी उनकी बिकनी होगी तो इसका बहुत बड़ा लाब वहां के लोगों को मिलेगा विशेशकर वहां के किसानों को मिलेगा इसलिए मैं देश के उद्द्यम्यों को एक्सपोर्ट से जुड़े लोगों से फूर्ट प्रोसेसिंग से जुड़े लोगों से आगरा करूंगा कि जम्मू कश्वीर और लदाक के स्थानिय प्रोडस को दुनिया भर में पहुचाने के लिए आगे आए साथियों au union territory बन जाने के बात अब लव्रादा के लोगों का विकास भारत सरकार की स्वाभावित जिम्मेदारी बनता है कि अस्थानिय प्रत्निदीओं लदाक और कर्गिल की Development Council के सयोग से केंद्र सरकार विकास की तमाम योजनाओं का लाप अब और तेजी से पहुंचाएगी लदाख में स्पिरिचल टूरिजम, एडवेंचेर टूरिजम और इको टूरिजम का सबसे बड़ा केंद्र बनने की ख्षमता है इतना ही नहीं, सोलर पावर जन्रेशन का भी लदाख बहुत बड़ा केंद्र बन सकता है सोलर रेडियेशन में हिंदुस्तान में लदाख की धर्ती अबवल नमबर पे है अब वहां के सामर्थका उचित इस्त्वाल होगा और बिना भेदभाव विकास के लिए नए अवसर बनेंगे अब लदाख के नवजवानों की इनोवेटिव स्पिरिट को बढ़ावा मिलेगा उन्हें अच्छी सिक्षा के लिए बहतर संस्तान मिलेगे वहां के लोगों को अच्छे अस्पताल मिलेंगे इन्फास्ट्रेक्चर का और तेजी से आधुनी करन होगा साथियों लोग तंत्र में ये भी बहुत स्वाभाविक है कि कुछ लोग इस फैसले के पक्ष में हैं और कुछ को इस पर मद्भेद हैं मैं उनके मद्भेद का भी सम्मान करता हूं और उनकी आपतियों का भी इस पर जो बहस हो रही है उसका केंद्र सरकार जवाब भी दे रही है समाधान करने का प्रयाद भी कर रही है और ये हमारा लोग तंत्रिक दाइत्व है लेकिन मेरा उनसे आगर है कि वो देश हित को सर्वो पर ही रखते विए व्यहवार करें और जम्मु कश्मीर लदाक उसको नई दिशा देने में सरकार की मदद करें देश की मदद करें देश की भावनाओं का आदर करें संसद में किसने मतदान किया किसने नहीं किया किसने समर्थन दिया किसने नहीं दिया इससे आगे बढ़कर अब हमें जम्मु कश्मीर लदाक के हीत में मिल करके एक जूठ हो करके काम करना है मैं हर देश्वासी को यह भी कहना चाहता हूं कि जम्मु किश्मीर और लदा के लोगों की चिंता है यह हम सब की चिंता है 130 करोन नागरिकों की चिंता है उनके सुख दुख उनकी तकलीप से हम अलग नहीं हैं अलग हो नहीं सकते हैं अनुच्छे 370 से मुक्ती एक सच्चाई है लेकिन सच्चाई ये भी है इस समय एहतिहास एहतियात के तौर पर कुछ कदम उठाने की जरूरत थी उनकदमों की कारण जो भी परशानी हो रही है उसका मुकाबला भी कि वही के लोग कर रहे हैं और वो भी सयोग देकर के कर रहे हैं कुछ मुठी भर लोग जो वहां हाराज बिगारना चाहते हैं उन्हें धैरिय पुर्वक जवाब भी वहां के ही हमारे भाई बहन दे रहे हैं हमें ये भी नहीं बुलना चाहिए कि आतंकवाद और अलगावाद को बढ़ावा देने की पाकिस्तानी साजीसों के विरोध में जम्मु कश्मीर के ही देशबक्त लोग डट करके खड़े हुए हैं भारतिय सम्मिधान पर विश्वास करने वाले हमारी ये सभी भाई बहन अच्छा जीवन जीने के अधिकारी हैं उनके सपनों को साकार करने के लिए उनको मोका मिले ये उनका हक है हमें उन सब पर गर्व है मैं आज जम्मु कश्मीर के इन साथ्यों को बरोसा देता हूं कि दीरे धीरे हालात सामान ने हो जाएंगे और उनकी परेशानी भी कम होती चली जाएगी शाथ्यों इद का मुबारक तेवहार भी नद्दी की है इद के लिए मेरी और से आप सभी को बहुत बहुत शुप कामना है सरकार इस बात का ध्यान रख रही है कि जम्मु कश्मीर में इद मनाने में लोगों को कोई परेशानी ना हो हमारे जो साथी जम्मु कश्मीर से बहार रहते हैं और इद पर अपने घर वापस जाना चाहते हैं उनको भी सरकार हर संभो मदद कर रही हैं साथियों आज इस अवसर पर मैं जम्मु कश्मीर के लोगों की सुरक्षा में तैनाथ अपने सुरक्षा बलों के साथियों का भी आभार व्यक्त करता हूँ प्रसासन से जुड़े सभी लोग राज के सभी कर्मचारी और जम्मु कश्मीर पुलीस जिस तरह से स्थीतियों को समाल रही हैं वो सचमुच में बहुत बहुत प्रसंसनिया हैं आपके इस परिश्रम ने मेरा इविश्वास और बढ़ाया है कि बढ़लाव हो सकता है लोगों का भला हो सकता है भाई और बहनों जम्मु कश्मीर हमारे देश का मुकोट है हम बच्पन से सुनते आए हैं गर्व करते आए हैं इसकी रक्षा के लिए जम्मु कश्मीर के अनेकों बीर बेटे बेटियों ने अपना बलिदान दिया है अपना जीवन दाव पर लगाया है पूंच जिले के मौलवी गुलाम दीन जिनोंने 65 की लड़ाई में पाकिस्तानी गुस्पेठ्यों के बारे में भारतिय सेना को बताया था उन्हें असोग चक्र से सम्मानित किया गया था लदाक के करनल सोनम वांचुंग जिनोंने कारगीर के लड़ाई में दुश्मन को धूल चटा दी थी उन्हें महवी चक्र दिया गया था राजोरी की रुकसाना कौसर जिनोंने एक बड़े आतंकी को मार गिराया था जिती चक्र से सम्मानित किया गया था पूंच के सहीद औरंगे जिनकी पिछले बर्ष आतंकियों ने हत्या कर दी थी और जिनके दोनों भाई अब सेना में भरती होकर देश की सेवा कर रहे हैं ऐसे बीर बेटे बेटियों के लिस्ट बहुत लंबी है आतंकियों से लड़ते विए जम्मु कश्पीर पुलीस के अनेक जमान और अपसर भी शहीद हुए है निर्दोस नागरीक भी मारे गए हैं देश के अन्ने भुखभाग से भी हजारों लोगों को हमने खोया है इन सभी का सपना रहा है एक शांत सुरक्षीत समरद जम्मु कश्पीर बना लेगा उनके सपनों को हमें मिलकर पुरा करना है साथियों यह फैसला जम्मु कश्पीर और लड़ा के साथ ही पूरे भारत की आर्थी प्रगती में सहियोग करेगा जब दुनिया के इस महत्वपूर भुभाग में शांती और खुशाली आएगी तो स्वाभाविक रुप से विश्व सांती के प्रयासों को भी मजबूती मिलेगी मैं जम्मु कश्पीर के अपने भाईयों और भेहनों से लड़ाग के अपने भाईयों और भेहनों से आवान करता हूँ आएए हम सम मिलकर दुनिया को दिखा दें एक शेत्र के लोगों का सामर्थ कितना ज्यादा है यहां के लोगों का होसला उनका जज़बा कितना ज्यादा है आएए हम सम मिलकर नए भारत के साथ अम नए जम्मु कश्पीर और नए लड़ाग का भी निर्मान करें बहुत बहुत धन्यवार